हेलो स्टुडेंट्स वैलकम टू एड्रोइट कॉंपिटिटिटिव क्लासिस और हम क्या पढ़ रहे थे साइंस पढ़ रहे थे तो हम आज अपना वह पहले बाले चेप्टर ही कंटीनू करेंगे आज इस चेप्टर की लास्ट क्लास रहेगी सैल बयालोजी और आज हमारा समझ में आएंगी ठीक है और हमारा क्या रहेगा हमारा 60 देज का एक मिशन चल रहे है जीडी मिशन सफलता बैच ठीक है 60 देज का यह मिशन है तो 60 देज में हम लोग क्या करेंगे आपको जीडी के लिए प्रिपेर करेंगे हमारा यह बहुत रहेगा मिशन सफलता बैच एकदम से free है और हमारा पढ़ने का कैसा तरीका है एक बर जो नए बच्चे हैं उनको मैं बता देती हूं हम क्या करेंगे हम 60 days तक science की classes करेंगे इन 60 days में मैं आप लोगों के क्या कराऊंगी मैं आप लोगों को PYQs कराऊंगी PYQs के साथ-साथ हम क्या करेंगे हम जिस चीज के बारे में वो question होगा उसके बारे में हम पढ़ेंगे detail में यानि कि आपको सारी चीज़ें वहीं detail में पता चल जाएंगी जितनी भी उस चीज के बारे में extra चीज़ें होगी ठीक है तो आपको extra या अलग से पढ़ने की जूरत नहीं है और आप लोगों को पता होगा की नोटिफिकेशन हमारा आगया है आपकी प्लस वेकेंशी हैं कल मैंने आपको नोटिफिकेशन दिखा दिया था और जिन बच्चों को अपना फॉर्म अप्लाई करना है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा तो आप लोग अपना अप्लाई कर लेना उसको ठीक है भई अब आगे प्लाई उसको फिर जो भी आप फॉलो करते हो इट ड़संट मैंटर कि आप कौनसी बॉक फॉलो कर रहे हैं कहां से बढ़ रहे हो आप बस सीरियूस हो के पड़ो और जो आपके ग्लास में यहां पी में कंटेंट दूंगी ना वो बेफाल तो गया इदर दरगा नहीं होगा वो इस तरीके से पढ़ाया जाएगा कि बिलकुल थे तरीके से पढ़ाया जाएगा और आपको मतलब याश्टिक होने के बाद आपको कहीं और जाने की जरूत नहीं पड़ेगी ठीक है भई? तो हमारी क्लास कंटीनू करते हैं आप यह आज का हमारा पेला कॉस्टन है तो चलो पड़ो, which of the following cell organelles functions both as a pestis way for intracellular transport and as a manufacturing surface? निमलकित में से कौन सा कोशिकांग अंते कोशिके परिवहन के लिए मार्क और निर्मांट सते है, दोनों के रूप में कार्य करता है, तो कौन सा करता है भई? इसका अंसर क्या है? इसका अंसर आप लोग मुझे बताओ, इसका अंसर क्या है? इसका अंसर है आपका endoplasmic reticulum, यानि के अंतेह प्रिय धर्वे जाले का, इसका अंसर है endoplasmic reticulum, ठीक है? हमारा endoplasmic reticulum ही क्या करता है? हमारा पैसिस वे के रूप में कार्य करता है और intracellular transport क यह हम लोग पढ़ चुके हैं, यह देखो, यह क्या है? यह इसका डाइग्राम है, the endoplasmic reticulum is the largest organal in the cell and is a major site of protein synthesis, यह आपको पता ही है, कि जो endoplasmic reticulum होता है, देखो, यह दिख रहा है? यह सब क्या है? endoplasmic reticulum है, फिर यह आपको pipes दिख रही होंगी, यह देखो, pipes, यह ऐसे, यह ऐसी pipes आपको दिख रही होंगी, यह endoplasmic reticulum क्या करता है? इन pipes में से ही आपके क्या निकलते है? ribosomes निकलते हैं, इन pipes में से ही क्या निकलेंगे? ribosomes निकलेंगे, इन pipes से क्या निकलेंगे? ribosomes, यह ribosomes, और जिस endoplasmic reticulum से यह ऐसे करके, यह देखो, यह आपकी end endoplasmic reticulum है और यह देखो यहां पर यह चिपके वह है, यह राइबोजूम चिपक गए, तो यह चिपके वह है, इसको कहेंगे S, इसको कहेंगे RER, यानि कि rough endoplasmic reticulum, और जिस से नहीं चिपके वह है, जिस जहान oret top 고민 surface यहां पर plane है जयसे देखो यह यह यहां गुट सिपय मैं यह है। तो इस को इसको क्या कहेंगे हैं smooth endoplasmic reticulum याणि के SER याणि के क्या कहेंगे हम कहेंगे इसको SER समझ में में रहे हैं घैंहा रहा यह सारे बच्चों को यहाँ आपका रहता है, क्या? Nucleus रहता है, और Nucleus के चारो तरफ, Protein Synthesis के लिए आपका एक structure होता है जिसको कहते है, Endoplasmic Reticulum Endoplasmic Reticulum का काम क्या क्या है? यह देखो, यहाँ पर काम इसके लिखे में यहाँ पर एक से Functions लिखे में इसका काम क्या है? Protein Synthesis Transport Protein Folding Lipid and Steroids Synthesis Carbohydrate Metabolism and Calcium Storage यह सारे किसके काम है? यह आपके Functions है यह किसके है? यह आपके Functions है Functions of Endoplasmic Reticulum यानि के ER तो ER के क्या है? ER के यह कारी है, तो आप लोग याद रखें क्या क्या काम है? Protein Synthesis करना परिवहन करना Protein तै Lipid और Steroids का Synthesis करना और Carbohydrate का उपाचय करना और Calcium का भंडारण करना यह सारे काम किसके हैं? आपके Endoplasmic Reticulum के है Next question पे चलते हैं Which organal is found both in eukaryotic and prokaryotic? तो ऐसा कौन सा Invasive Organ है जो आपका prokaryotic में भी मिलता है और eukaryotic में मिलता है अब मैंने आपको समझाया वह है कि prokaryotic और eukaryotic में क्या फर्क है? क्या difference है? यह आपकी दो cells है यह आपकी cell है आपकी prokaryotic pro pro मतलब पहले pro मतलब पहले और यह है आपकी eukaryotic यू का मतलब है यहाँ पहले बाद میں यू का मतलब क्या है? बाद में यानि के यह वो cells है जो धर्ती पहले आई यह वो cell है जो धर्ती पहले आई तो इस cells में nucleus इस वाली cell में बन नहीं है लेकिन यह cell आपकी धर्ती में बाद में आई, मतलब जब cell का विकास होता गया, होता गया, होता गया, तो हमारे पास एक ऐसी cell बन गई, जिसके पास अपना खुद का नुकलियस था, इसके पास क्या है, इसके पास अपना खुद का nucleus है, खुद का अपना nucleus है और इसी लिए इसको क्या कहेंगे इसको कहेंगे eukaryotic cell समझ में आगया, यह एक basic सा difference है, अब हम आगे देखते हैं, options हम बाद में लगाएंगे पहले हम इसको समझते हैं देखो यह मैंने दो cell के diagram डाले हैं आपका इधर है prokaryotic cell और इधर है eukaryotic cell यह जो eukaryotic cell है यह एक normal cell है normal cell, normal cell कौन सी? जो आपकी animals में मिलती है जो आपकी animals में मिलेगी और जो आपकी मिलेगी plants में ठीक है? जो animals में मिलेगी और जो plants में मिलेगी यह वो normal cell है और यह prokaryotic cell यह है आपका bacteria क्योंकि bacteria ही एक ऐसा जीव है जो एक cell का बना होता है और जिसके पास nucleus नहीं होता समझ में आ गया, समझ में आया भई और जिसके पास nucleus नहीं होता आप देखो, इन दोनों मे parallel इसमें nucleus है इसमें nucleus है और nucleus के अंदर आपके chromatins और chromosomes भरे होता है, इसमें nucleus है, और nucleus के अंदर आपके chromatin और chromosomes भरे होता है, लेकिन इसके बास nucleus नहीं है, इसके बास nucleus नहीं है, तो इसमें क्या होता है इसमें ऐसे free form में आपके ये chromatin और chromosomes ऐसे पढ़ें, ये देखो, chromosomes, इसमें free form में गुमते रहते हैं, ऐसे और देखते हैं, डिफ्रेंस क्या है, और देखो, डिफ्रेंस क्या है, इसके पास फ्लैजीला है, क्योंकि ये एक बैक्टिरिया है, और बैक्टिरिया को मूव करने के लिए क्या चाहिए, बैक्टिरिया को मूव करने के लिए फ्लैजीला चाहिए, तो ये फ्लैजीला है, ये इसमें और क्या डिफरेंस है जो नॉर्मल सेल होती है उसमें क्या है इसमें और क्या नहीं है लेकिन जो बैक्टिरिया है हमारा हमारे बैक्टिरिया के पास एक बाहर की लेयर है जिसको क्या कहेंगे जिसको सेल वॉल कहेंगे जिसको सेल वॉल कहेंगे यह इसके बेसिक आपके हो गए और देखो डियने है अब जब डियने है तो क्रोमोजोम क्रोमेटन भी है अब जब डियने है क्रोमोजोम है क्रोमेटन ह तो फिर आपका क्या रहेगा, तो फिर आपका waste materials भी बनेगा, जब chromatin chromosome में change होगा, या chromosome chromatin में change होगा, मतलब DNA बनेगा या genes बनेगे, आपके cell division के time पर तो फिर waste material भी बनेगा, और जब waste material और extra material आपका बचेगा, तो ribosomes भी बनेगा, आपको पता है ना, कि ribosomes क्या होता है, जब आपके cell, जो cell है, वो जब डिवाइड होता है, तो extra जो proteins बचते हैं, extra proteins हैं, या lipids हैं, जो भी extra चीजे बचते हैं, कुछ waste चीजे बचते हैं, कुछ cell में इदर दर, इदर करने होते हैं, गुम-गुम के अलग-अलग cell के अंदर, intracellular transport होता है, मतलब cell के अंदर ही अंदर जो चीजे ने हैं, वो एक जगे से दूसरी जगे बेजी जाती हैं, तो उसको क्या कहेंगे, तो फिर ये थैलियों में ऐसे पैक हो जाते हैं, तो जब थैलियों में ऐसे पै Arontic Cell में नहीं है, तो इसके अंदर difference के आया, एक तो Nucleus, अब Nucleus है तो Nucleus Membrane भी, ठीक है, Nucleus है तो Nucleus Membrane भी, नेक Сथ आपका Ribosome, Ribosome तो मैंने आपको बताया, इसमें भी होता है और इसमें भी होता है, ठीक है भई, फिर Citoplasma इसमें भी होता है और इसमें भी होता है उसके बाद Golgi body इसमें है लेकिन इसमें Golgi body नहीं है ठीक है अब इसमें plasma membrane है और इसमें भी plasma membrane है इसमें plasma membrane भी है और इसमें फिर आपकी cell wall भी है इसमें दो-दो layers होती है ठीक है endoplasmic reticulum इसमें है लेकिन इसमें endoplasmic reticulum नहीं है, क्योंकि endoplasmic reticulum उसी cell में मिलती है, जिसमें आपका क्या होगा? Nucleus होगा. क्योंकि nucleus के साथ ही endoplasmic reticulum जूड़ी होती है. ठीक है भई? अब mitochondria देखो. mitochondria इसमें तो है, लेकिन mitochondria इसमें, इसमें mitochondria नहीं है. अब हम हमारे options देख लेते हैं. अब हमारे options देखते हैं, यह देखो. सबसे पहले बात कर रहा है, कि ऐसा कौन सा organ है, जो दोनों में पाये जाता है. इसमें यह पूछा गया है, कि ऐसा कौन सा अंग है, कोशिका का ऐसा कौन सा अंग है, जो prokaryotic में मिलेगा और जो eukaryotic में भी मिलेगा. तो हम देखते हैं एक बार, सबसे पहले बात करते हैं, mitochondria की, तो देखो, mitochondria तो नहीं है. हमने अभी पीछे देखा, कि mitochondria नहीं मिलता. mitochondria answer इसका नहीं हो सकता, कि mitochondria सिर्फ और सिर्फ prokaryotic में, eukaryotic में मिलता है, prokaryotic में, mitochondria नहीं होता. lysosome भी नहीं मिलता, हमने पीछे देखा, golgi body भी नहीं मिलता, हमने पीछे देखा, लेकिन यह देखो, हमारा first option क्या है? ribosome. हमारा option बच गया, ribosome. Ribosome देखो, ribosome जो है, वो आपका इसमें भी ribosome है और इसमें भी ribosome है. तो answer is, answer is A. मतलब हमारा option number A, इसका बिलकुल सही answer हो गया. ठीक है भाई? next question पे चलता है. यह देखो, next question. Which of the following statement is correct about endoplasmic reticulum? तो endoplasmic reticulum क्या था? endoplasmic reticulum क्या है? आपका यह structure, यह nucleus है और इसके बाहर का जो यह वाला area है, सारा, यह क्या है आपका, यह सारा क्या है आपका endoplasmic reticulum है? तो endoplasmic reticulum के बारे में सही question, सही answer इनों ने पूछा है, सही line पूछी है. पहला क्या है? It is a large network of membrane bound tubes and sheets. बिलकुल सही है. यह बहुत large membrane है और endoplasmic reticulum जो है, वो बड़ा, सबसे बड़ा cell organal है. ठीक है? हमारी cell का सबसे बड़ा cell organal है, आपका endoplasmic reticulum. दूसरा point है, it is a similar in structure to the plasma membrane. यह plasma membrane जैसा similar structure है, तो बिलकुल सही है. क्यों? क्योंकि plasma membrane क्या करता है? plasma membrane हमने अभी पीछे पढ़ाता plasma membrane transport को समालता है. कैसे transport को समालता है, हमने पढ़ाता कि cell के बाहर से जो चीजे अंदर हैंगी और जो cell के अंदर से जो चीजे बाहर जाएंगी, उनको आने-जाने की permission कौन देगा? उनको आने-जाने की permission देंगे proteins. कौन से proteins? जो cell wall के, sorry, जो cell membrane के बीच में लगे हैं, जो आपका fluid music model है, जो Bi layer model है, कि एक layer आपकी ऊपर बनी है, ऐसे करके, एक layer आपकी बनी है, ऐसे करके उपर, यह इनकी पूछ बनी है, एक layer ऐसे करके आपकी बनी है, नीचे, जिसमें यह सारे chip के होते हैं, उल्टे पैर करके, मतलब उपर की तरफ पैर करके और यहां बीच-बीच में आपके लगे होते हैं प्रोटीन और इन्हीं प्रोटीन से क्या होता है इन्हीं प्रोटीन से आपका होता है ट्रांसपोर्ट सेल के बाहर का ट्रांसपोर्ट और सेल के अंदर का ट्रांसपोर्ट कौन समालता है आपका cell membrane समालता है, उसी तरीके से आपका जो cell के अंदर transport करने का काम होता है, कौन करते हैं, ribosome, ribosome कौन बनाता है, endoplasmic reticulum, इसी लिए ये option भी बिल्कुल सही है, तो option number हमारा answer क्या हो गया, answer हो गया D, both 1 and 2, मतलब हमारे दोनों options सही है, ठीक है बाई, question clear है, हिंदी वाले भी देख लो एक बार, endoplasmic reticulum के बारे में, endoplasmic reticulum को अगर किसी बच्चे को लग रहे है कि मेडम, ये तो हिंदी में भी ऐसे लिखा है, देखो, ऐसे ही लिखाता है, लेकिन फिर भी आपको अगर हिंदी का शब्द जानना है, तो इसको हिंदी में कहते हैं, अन्त है, प्रिय दर्वी, प्रिय दर्वी जालिका, अब ये शब्द तुम याद करते करते ना गूम जाओगे, तुमारा मन करेगा कि दिवार में सरी मार लू, या फिर मैं इंगलिश का याद कर लू, और इंगलिश इतने तो पढ़नी पड़ेगी भई, इंगलिश भी पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, इंगलिश भी आपके पेपर में आती है, यह कॉशन क्लियर हो गया, I hope कॉशन क्लियर हो गया होगा, अगर किसी बच्चे को समझ में नहीं आया, तो वो पीछे बैक करके एक बर और समझ लेना चीज है, ठीक है बई, वीडियो तो आपके पास ही रहेगी, आप जतनी बार चाहें, उतनी बार वीडियो को देख सकते ह next question क्या है, what are the projection of wearing length protruding out of an amoeba body which can appear and disappear known as, मतलब कि जो आपका amoeba होता है, मतलब कि जो आपका amoeba होता है, amoeba के शरीर में एक ऐसा अंग बताना है जो कभी-कभी दिखता है और कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं दिखता है, कभी-कभी वो दिखेगा, लेकिन कभी-कभी वो बिल्कुल भी नहीं दिखेगा, ठीक है? तो यह देखो, और उसकी length के उभार को क्या कहते है, मतलब उसके शरीर से एक ऐसी लंबाई निकलती है, एक ऐसी length निकलती है, जो कभी-कभी दिखेगा और कभी-कभी नहीं दिखेगा, तो ऐसे करके क्या हो सकते है, खुद सोचो, ऐसे करके क्या हो सकते है, खुद सोचो, कॉंट्रेक्टाइल वेक्यूल कॉंट्रेक्टाइल वेक्यूल क्या होता है हम इसको डाइग्राम से समझते हैं हम इसको डाइग्राम से समझते हैं यह देखो यह है आपका अमीबा यह है आपका अमीबा अमीबा में ये है आपकी कॉंट्रेक्टाल वेक्यूल कॉंट्रेक्टाल वेक्यूल का मतलब ये होता है एक ऐसा स्थान जो सिकुडता रहता है बढ़ता रहता है कम होता रहता है बढ़ गया, कम हो गया मतलब कि हमने अभी तक आपको वेक्यूल पढ़ाया है, मैंने आपको, sorry, मैंने आपको दो तरीके का वेक्यूल पढ़ाया है, मैंने आपको यह कहा है, कि जो animal होते हैं, उनमें जो वेक्यूल होता है, उनकी cell में जो वेक्यूल होता है, वो छोटा होता है, लेकिन जो plant cell में जो वेक्यूल होता है, वो तो बह और हमारी animal cell जो है, वो वेक्यूल को एक waste जगह समझ के use करती है, कि जितने भी आपकी cell के waste product है, sorry भई, हाँ, तो जितने भी आपके waste product है, cell के जो waste product है, वो आप उसमें रखते तो, animal cell उसको ऐसे use करता है, तो अमीबा के अंदर भी ऐसी ही एक वेक्यूल होती है, जो उसको अपना extra समान रखने के लिए use करता है, तो यह extra समान आपका पढ़ा रहता है, contractile वेक्यूल में, उसी तरीकी से अमीबा के पास एक food वेक्यूल होती है, food वेक्यूल यानि के जिसमें यह अपना खाना प्रिजर्व करके रखता है, उसी तरीके से आपकी एक water वेक्यूल होती है, जिसमें यह पानी रखता है अपना, और देखो, यह है आपका studio podia, studio podia का मतलब यह है, कि अच्छा, अमीबा के अंदर जो plasma भरा होता है, जो कम और ज्यादा होता रहता है, उसको कहते है एक्टो प्लास्मा, ठीक है, और यह सारे इसके internal parts है, internal parts है, लेकिन हमें studio podia के बारे में बात करनी है, इसके बारे में मैं आपको समझाना चाहती हूँ, इसके बारे में यह समझाना चाहूँगी, कि यह हमारा अमीबा है, यह हमारा क्या है, अमीबा, और अमीबा को यहाँ पे दिखा food, अमीबा को यहाँ पे क्या दिखा है, अमीबा को यहाँ पे दिखा है food, तो यह इस food को capture करने के कोशिश करेगा, जब ये इस food को capture करने के कोशिश करेगा जब ये इस food को capture करने के कोशिश करेगा तो ये अपने structure में एक change करेगा और ये ऐसे करके अपने structure को change करेगा आगे बढ़ेगा इसके बाद और इसके बाद ये फिर अपने structure को change करेगा और ये अपने structure को ऐसा बना लेगा, ऐसा करके, और ऐसे बनाते-बनाते, ये क्या करेगा? कि ये इस खाने को अपने लेगा अंदर और इसको डॉलेगा, कि इसमें? उसको डालदेगा, food way, qeol पे, तो तुम ने देखा, कि जो आपका अवीबा है, इसने अपने structure को change किया और इसने अपने पैर निकाले, इसको पैर ही कह सकते है, इसको ऐसे पकड़ने के लिए, ऐसे खाने के लिए, ऐसे खाने के लिए, ऐसे खाने के लिए, ऐसे खाने के लिए खाने के लिए, इसने क्या किया, इसके पास विसे रियल में नहीं है, लेकिन इसने अपने फॉल्स फीट यह क्या है इसके, यह है इसके false feet, इनको कहेंगे false feet, और इनने false feet को science में कहते हैं, pseudio podia, यह वाला, answer D, तो यह इसके कभी दिखते हैं और कभी नहीं दिखते, यह इसकी body का एक काम क्या सकते हैं, कि इसका एक function क्या सकते हैं, कि जब भी इसको खाना-खाना होता है, तो यह अपनी body के structure को ऐसे change करके, ऐसे नकली pair बनाता है, कि मैं खाने को जो है, वो फटक से अपने अंदर ले लूँ, फटक से अपने अंदर लेनी के लिए, यह अपनी जिल्ली का जो size है, या इसका जो structure है, उसको change करता है, और false feet, ऐसे करके यह food को फिर अपने ऐसे अंदर जाता है, और इन ही को क्या कहते है, इन ही को कहते है, studio podia, समझ में आ गया भाई, तो इसका answer क्या होगा, इसका answer होगा D, यह देखो, मैंने इसमें सारा लिखवाया हुआ है, इसमें सारी चीज़े आपकी लिखी भी है, इसमें contractile, vacule का भी लिखा हुआ है, यह देखो, आपक इनको क्या कहते है, इनको false feet भी कहते है, मतलब जूथे पैर, हिंदी में भी इसको लिखा होगा, कि इसको क्या कहते है, इसको जूथे पैर कहते है, कुट पाद कहते है, कुट का मतलब क्या होता है, जूट, तो इनको कुट पाद भी कहते है, जूथे पैर भी इनको कहते है, और दूसरा मैंने इसका क्या लिखवा है, दूसरा मैंने इसका function लिखवा है, contractile vacule का, contractile vacule is to pump water out of the cell, मतलब amoeba क्या करता है, amoeba एक पानी में रहने वाला जीव है, तो अगर पानी में रहने वाला जीव है, तो उसके अंदर बहुत सारा पानी भी भरता रहता है, और vacules में एक्स्ट्रा पानी घटा होता रहता है, तो अपनी बोडी से एक्स्ट्रा पानी को निकालने के लिए, एक्स्ट्रा पानी को पंप करने के लिए, उसको contractile vacule की जरूरत होती है, तो contractile vacule is to pump water out of the cell, through a process is called osmorgulation, osmorgulation, यह बहुत important है, तो आप इस चीज को याद रखना, कि ज निकालने के लिए, उस process को कहते है, osmorgulation, उस process को क्या कहते है, osmorgulation, और हिंदी में भी ऐसी बोला जाएगा, osmorgulation, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है सारे बच्चों को, next question देखते है, यह हमारा हो गया है, das is known as the energy currency of the cell, यह तो मैंने अभी last class में ही बताय था, कि जो mitochondria होती है, जब कि mitochondria होती है, वो क्या घरती है, mitochondria आपकी बनाती है, energy हमारी body की, हमारी body की energy बनाती है, किस form में बनाती है, ATP की form में बनाती है, ATP, ATP की full form क्या होती है, ATP की full form होती है, Adenosin triphosphate, Adenosin triphosphate, Adenosin triphosphate, और adenosine triphosphate यानि के ATP को ही क्या कहते हैं, हमारी body की energy currency कहते हैं, हमारी body की क्या कहेंगे, energy currency कहते हैं, और हमारी body के लिए energy mitochondria बनाता है, इसी लिए mitochondria को कहते हैं, powerhouse of the cell, mitochondria को क्या कहेंगे, powerhouse of the cell, तो answer क्या आजाएगा, answer आजाएगा B, यानि के ATP, sorry, sorry, B नहीं भाई, B नहीं, B नहीं, answer आएगा C, answer आएगा C, ATP, ठीक है, next question देखते हैं, यह मैंने इसका लिखवा दिये हैं सारा, solution आपका, adenosine triphosphate, यह इसकी full form होती है, है, यह हमारी source of energy होती है, ठीक है, जिसको हम use करते हैं, और यह cellular level पे, तीन phosphate होते हैं, देखो, तीन को ही बोलते हैं, tri, tri, triphosphate बोलते हैं, triphosphate, तो tri मतलब तीन, मतलब तीन phosphate से जो मिलके बना हुए, वो adenosine triphosphate होगा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, solutions आप लोग पढ़ लेना, which of the following cell organelles are not present in animal cell, इन में से कौन सा ऐसा cell organ है, जो animal cell में नहीं पाया जाता है, animal cell में नहीं पाया जाता है, not present, animal cell में नहीं पाया जाता है, ध्यान से सुनो, animal cell के पास भी nucleus होता है, और plant cell के पास भी nucleus होता है, तो ribosome तो इसका अंसर हो नहीं सकता, क्योंकि ribosome animal cell में भी होता है और plant cell में भी हो सकता है, next option देखता है, next option, next option है आपका lysosome, lysosome क्या है, lysosome वो है, जो आपका waste आपके acids को अपने अंदर contain करता है, वो acids जो आपके Golgi body उसको देती है, तो Golgi body जो थैलिया बनाती है, Golgi body जो packing करती है, वो packaging की थैलियों को क्या कहते हैं, packaging की थैलियों को कहते हैं, lysosome और lysosome में extra acids होते हैं और जब acids बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो फिर वो थेली फट जाते हैं इसलिए lysosome को कहते है, suicidal backs कहते हैं अब ये तो animal cell में भी होता और plant cell में भी होता है तो ये option भी नहीं हो सकता mitochondria mitochondria दोनों में होता है आपकी plants को भी energy चाहिए और आपकी animals को भी energy चाहिए तो energy हमारी body के लिए कौन बनाता है mitochondria बनाता है, तो mitochondria भी इसका answer नहीं हो सकता, तो option क्या बच गया हमारा, option बचा हमारा plastics, option क्या बचा हमारा option बचा हमारा plastics, plastics ऐसे होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपके plants cell में मिलते हैं plastics, plastics आपके किस में मिलते हैं plastics आपके, plastics जो है वो आपके सिर्फ और सिर्फ plants cell में मिलते हैं plastics किस में मिलते हैं सिर्फ और सिर्फ plants cell में मिलते हैं यहां मैं आपको कुछ समझाना चाहती हूँ देखो Plastids का मतलब है Plastids का मतलब है Plastids किस में मिलते हैं Only in Plants Only in Plants सिर्फ और सिर्फ पौधो में मिलते हैं और पौधो में generally जो Plastid मिलता है उसका नाम क्या है उसका नाम है Chloroplast उसका नाम क्या है उसका नाम है Chloroplast जो Chloroplast होता है इसको हिंदी में क्या कहेंगे, इसको हिंदी में कहेंगे, हरित लवक, इसको हिंदी में कहेंगे, हरित लवक, क्लोरोप्लास्ट जो है, वो हमें कौन सा कलर देता है, क्लोरोप्लास्ट हमें देता है हरा रंग, यानि के ग्रीन कलर, और ग्रीन कलर के वज़े सही, हमारी जो ली यानि के Plastids, यह देखो, इसमें आंसर इधर लिखा हुए, ठीक है, next question बढ़ते है, which of the following are situated in the nucleus of the cell, इन में से कौन सा nucleus cell में पाया जाता है, अब धियान से सुनो, nucleus में कौन सा पाया जाएगा, हमें nucleus के अंदर बताना है, हमें nucleus के अंदर बताना है, देखती हुमें diagram लगवाया है तो मैंने, diagram मैंने लगवाया है, हम हमारे एक बार diagram को देखते हैं, देखो, यह है हमारा nucleus, हमारा प्यारा प्यारा nucleus, ठीक है, धियान से सुनो, इस nucleus में क्या-क्या है, यह हमारा nucleus है, यह हमारा nucleus है और यह इसका dissection का diagram है, यह इसका dissection कैसे है, जैसे यह ball हो माल लिया और इसको बीच में से ऐसे काटे, इसका one-fourth हिस्सा हटा दे, तो वो अंदर से कैसे दिखेगी, यह वो वाला structure है, जो हमारा nucleus होता है, nucleus जो होता है, उसके अंदर एक और आपका छोटास वाला पार्ट होता है, तो ये देखो, ये है nucleus, अब इस nucleus के अंदर, आपको ये thread-like structures दिख रहे होंगे, ये देखो, ये thread-like structures दिख रहे हैं, यह thread-like structures दिख रहे हैं, इन thread-like structures को क्या कहते हैं, इनको क्या कहते हैं, chromatin, इनको क्या कहते हैं, chromatin, अब यह thread-like structures, जिस पानी में तैर रहे हैं, यालनी के जो nucleus के अंदर जो liquid भरा हुआ है, उस liquid को क्या कहते हैं, यह जो liquid nucleus के अंदर, यह जो liquid ऐसे भरा हुआ है, इस liquid को क्या कह क्रोमेटिन से जब सेल को डिवीजन करना होता है जब सेल को क्या करना होता है डिवीजन करना होता है तो इन ही क्रोमेटिन से बन जाते हैं इन ही क्रोमेटिन से बन जाते हैं क्रोमोजोम और क्रोमोजोम के उपर ही आपके क्या चिप के होते हैं जीन्स चिप के होते हैं जीन्स और यह बाहर वाला हिस्सा यह वाला पॉर्शन जो आपको दिख रहा है यह आपका अंडॉप्लास्मिक रेटिकूलम का है जो पैक्स सेक्रीट करती है उसको क्या कहेंगे उसको राइबोजोम कैते हैं और यह आपका न्यूकलिस का एंवलप है यानि के बाहर वाली कवरिंग ह अब nucleus से जो waste product, जो extra proteins, जो lipids जो निकलते हैं, वो nucleus में कुछ pores होते हैं, उन से निकलते हैं, तो यह आपके nuclear pores हो गए, अब हम दोबारा एक बर question की तरफ चलते हैं, इसमें पूछा गया, which of the falling are situated in the nucleus of the cell, मतलब हमारे जो kendra होता है, उसके अंदर क्या-क्या होता है, तो देखो, chromosome क्या nucleus के अंदर होते हैं, बिलकुल होते हैं, क्या genes nucleus के अंदर होते हैं, बिलकुल होते हैं, यह तो दोनों ही nucleus के अंदर होते हैं, next, देखो, cytoplasma, तो देखो, नहीं, cytoplasma क्या है, cytoplasma उसको कहते हैं, जो cell के अंदर plasma बरा होता है, nucleus के अंदर तो nucleoplasma होता है, तो यह option त बखता यह option गलत हो गया, तीसरा option देखो, तीसरा option में फिर से cytoplasma दिया होगा है, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है, चोथा देखो, protoplasma, protoplasma भी इसके अंदर नहीं होताइ, protoplasma होताए, तो फिर ये भी option गलत हो गया, तो answer आपका क्या आगया, answer आपका आगया A, यानि कि option number one, option number one A, आपका बिल्कुल सही answer है, गुण सूत्र और जीन आपके nucleus के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है भाई, ये आपका क्या है, इसको मैं normal कर देती हूँ, 8 minute, गाई झागया चाहया आपका क्या, लिए एक אुड़, फट्यवे ढवाया, तेकलो के गुचल होना क्या आपका बिल्कुल सहीं, ये एक कर देती हैं, ये जब पालत ही है, पालत हैं, rečको मैं रहता हैं, ये अा आपका आपका आपका, हुआसे आपकी सहीवेवे, भीक बेम यह आपका हो गया ठीक है तो यहां से आप लोग अपना अंसर देख ले न ठीक है भई ठीक है तो यह आपका अपना डीटेल देख ले ना इसकी अंसर की डीटेल देख ले ना और इसका अंसर हमारा जाएगा ए ओप्शन नमबर ए ठीक है तो आज की क्लास इंग तक रखते हैं भई थैंक यू सो मच आज की क्लास आप देखने के लिए और सारे मिच्चे जूड़े रहें और पीछे की सारी क्लास को आप रवाइस कर ले ना ठीक है भई थैंक यू सो मच थैंक यू कट कर दे